साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर्स, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर उससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप उसे भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, आप करंट अफेयर का पैटर्न चेंज हो गया है, आपसे हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी मांगी जाती है और ऐसे प्रश्नों को आप तभी सॉल्व कर सकते हैं जब आपको उस प्रश्न के बारे में अधिक से अधिक जानकारी होगी। तो उसी पैटर्न को बेस बना करके हम लेकर के आ गए हैं आज की अपनी करंट अफेयर क्लास। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आज के सेशन में क्या-क्या होने वाला है, आइए देखते हैं। तो टुडे सेशन की बात करें तो सबसे पहले यस्टरडे का रिवीजन कराया जाएगा, यानी कि कल हमने जो करंट अफेयर कराई है उसमें से तीन प्रश्न आपसे रैंडमली पूछे जाएंगे और आपको अपने आप को खुद ये जज करना है कि कल वाले प्रश्न आपको याद हैं या फिर नहीं याद हैं। उसके बाद today Current Affairs, यानी आज की जो भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्न बन रहे होंगे फुल डिटेल में जानकारी के साथ में, फोटो के साथ में आपको कराए जाएंगे। उसके बाद mp current affairs, यानी मध्य प्रदेश करंट अफेयर के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे करंट अफेयर के वो आपको क्लियर कराए जाएंगे। उसके बाद में static gk, static gk सभी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है, तो static gk के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे जो परीक्षाओं में आए हुए हैं वो आपको कराए जाएंगे। उसके बाद में होमवर्क विद स्क्रीनशॉट, यानी कि कल हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था, उसका जवाब जिन लोगों ने भी दिया होगा उनका नाम स्क्रीनशॉट के साथ में आपको दिखाया जाएगा। उसके बाद टुडे होमवर्क, यानी कि आज हम आप, आपसे एक प्रश्न पूछेंगे जिसका जवाब देने पर कल वाली वीडियो में आपका नाम भी देखने को मिलेगा। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले रिवीजन कर लेते हैं कल वाले प्रश्नों का। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। देखिए, भारत के किस अंतर्राष्ट्रीय कुश्ती रेफरी को ओलंपिक मुकाबलों में एम्पायरिंग करने के लिए चुना गया है? जवागल श्रीनाथ, अशोक कुमार, बजरंग फोगाट या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि अशोक कुमार को जो है ओलंपिक में एम्पायरिंग करने के लिए चुना गया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए, किस राज्य सरकार ने एक्सरे ऑन व्हील्स सेवा का शुभारंभ किया है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ओडिशा या फिर झारखंड। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है यानी कि ओडिशा सरकार ने एक्सरे ऑन व्हील्स सेवा का शुरुआत किया है और पूरी जानकारी इन प्रश्नों के बारे में कल हम आपको दे चुके हैं कल वाली वीडियो में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं जो कि रिवीजन का आखिरी प्रश्न होगा। भारत के मुक्केबाज संजीत कुमार ने एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि स्वर्ण पदक जीता है संजीत कुमार ने। और एक महिला मुक्केबाज ने भी स्वर्ण पदक जीता है, क्या नाम है उनका? तो याद रखिएगा पूजा रानी ने महिला मुक्केबाजी में स्वर्ण पदक जीता है और संजीत कुमार ने यहाँ पर स्वर्ण पदक जीता है पुरुष मुक्केबाजी में। ठीक है, दोनों प्रश्न अति महत्वपूर्ण है, पूछे जा सकते हैं आपकी परीक्षा में। चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं today current affair. 3 June today current affair, सारे प्रश्न अति महत्वपूर्ण होंगे आपकी परीक्षा की दृष्टि से और आप इसकी पीडीएफ और अन्य वीडियो की पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पर बस टेलीग्राम ऐप पर जाइए, वहां पर सर्च कीजिए Success Junction, आपको टेलीग्राम पर हमारा चैनल देखने को मिल जाएगा। ज्वाइन कर लीजिए, सारी पुरानी वीडियो और पीडीएफ आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखते हैं, आज का पहला प्रश्न देखिए, हाल ही में जारी आईसीसी महिला टी ट्वेंटी रैंकिंग में शेफाली वर्मा को कौन सा स्थान मिला है? पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा? चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि शेफाली वर्मा को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। अभी हाल ही में टी ट्वेंटी महिला रैंकिंग यहाँ पर जारी की गई है। चलिए कुछ जानकारी देते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो भारत की बल्लेबाज शेफाली वर्मा आईसीसी महिला टी ट्वेंटी रैंकिंग में शीर्ष पर बनी हुई हैं। उनके सात सौ छिहत्तर अंक है और वहीं दूसरे स्थान पर ऑस्ट्रेलिया की बेथ मूनी है, ठीक है। उसके बाद भारत की टी ट्वेंटी उपकप्तान स्मृति मंधाना छह सौ तिरानवे अंकों के साथ चौथे स्थान पर हैं, तो स्मृति मंधाना चौथे स्थान पर हैं। और भारत की तीसरी बल्लेबाज जेमिमा रोड्रिगेज जो है वो शीर्ष दस में शामिल है, यानी कि तीन बल्लेबाज जो है भारत की वो शीर्ष जो दस यहाँ पर टी ट्वेंटी महिला रैंकिंग है उसमें शामिल है, ठीक है। तो तीन बल्लेबाज, तीनों बल्लेबाजों का नाम आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए तो एनएचआरसी का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? राजीव महर्षि, जे एस खेहर, रंजन गोगोई या फिर अरुण कुमार मिश्रा। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर डी, यानी कि एनएचआरसी राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? अरुण कुमार सिन्हा को। अब देखिए MPPSC वालों के लिए कितना महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाएगा ये, मानवाधिकार आयोग आपके में पूछा जाता है, ठीक है। इसलिए हम कहते हैं करंट अफेयर की क्लास बराबर लेते रहिए, स्पेशली MPPSC वालों के लिए, क्योंकि यहाँ पर मानव अधिकार के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। अब आपकी परीक्षा में नए अध्यक्ष पूछे जाएंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा नया अध्यक्ष कौन बना है एनएचआरसी का, तो अरुण कुमार सिन्हा बने हैं। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा ने दो जून दो हज़ार इक्कीस को राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है। वे सितंबर दो हज़ार बीस में सुप्रीम कोर्ट से सेवानिवृत्त हुए थे। भारत का राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग एक वैधानिक सार्वजनिक निकाय है, ठीक है। तो हमने बताया था आपको कि जिनका कानून बना के निर्माण किया जाता है वे वैधानिक होते हैं, जिनका संविधान में वर्णन होता है वे संवैधानिक निकाय होते हैं, ठीक है। तो एनएचआरसी एक वैधानिक निकाय है। एनएचआरसी का गठन अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे के मानव अधिकार संरक्षण अध्यादेश के तहत बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को किया गया था, ठीक है। तो दोनों डेट आपको याद रखनी है। और अरुण कुमार सिन्हा नए अध्यक्ष बने हैं, तो आपकी MPPSC वालों के लिए अति महत्वपूर्ण है यह प्रश्न। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। देखिए H ten N three avian influenza का दुनिया का पहला मामला कहां दर्ज किया गया है? पाकिस्तान, अमेरिका, चीन या फिर उत्तर कोरिया? इसका आंसर तो आप खुद ही बता सकते हैं कि ये वायरस वायरस वाला सिस्टम किसका रहता है। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि चाइना में यहाँ पर H ten N three avian influenza का पहला मामला देखने को मिला है। कुछ भी करता रहता है यार ये, अभी पूरे भारत में फैला देगा, पूरे विश्व में फैला देगा। चीन ने अपने पूर्वी प्रांत जियांगसू में H ten nine three avian influenza से संक्रमित मानव का दुनिया का पहला मामला दर्ज किया है। चीन के राष्ट्रीय स्वास्थ्य आयोग ने एक जून दो हज़ार इक्कीस को इसकी पुष्टि की है। चीन के पूर्वी हिस्से के एक शहर झेंजियांग में रहने वाले इकतालीस वर्षीय एक पुरुष का यह मामला मुर्गी से मानव संचरण का है, यानी मुर्गी के द्वारा जो है ये इन्फ्लुएंजा मानव में फैल रहा है और चाइना में पहला मामला देखने को मिला है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए और कुछ कर नहीं सकता है, बस वायरस ही फैलाएगा। अभी हाल ही में बाल स्वराज पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? डीआरडीओ, इसरो, एनसीपीसीआर या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं।
सही आंसर सी यानी कि एनसीपीसीआर के द्वारा अभी हाल ही में बाल स्वराज पोर्टल लॉन्च किया गया है। अब ये एनसीपीसीआर का फुल फॉर्म क्या है और क्या है बाल स्वराज पोर्टल, आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म हो गया। एनसीपीसीआर ने उन बच्चों के लिए ऑनलाइन ट्रैकिंग पोर्टल बाल स्वराज तैयार किया है जिन्हें देखभाल की जरूरत है। तो आपके परीक्षा में MPPSC में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये उसका करंट अफेयर का प्रश्न हो गया। तो एक बार फिर से आपके लिए महत्वपूर्ण हो गया, इसीलिए हम आपसे कहते हैं करंट अफेयर की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए, ठीक है। अब देखिए पोर्टल का उद्देश्य कोविड नाइन्टीन से प्रभावित बच्चों को बाल कल्याण समिति के समक्ष उनकी पेशी से लेकर उनके माता पिता अभिभावकों के रिश्तेदारों तक बच्चों की वापसी तय करना है। अब देखिए इसमें मुख्यतः किया क्या जा रहा है, जैसे गुमशुदा हुए बच्चों के फिंगरप्रिंट का निशान लेकर आधार कार्ड की मदद से उनके परिवार तक पहुंचा जाता है। जैसे जिन बच्चों का आधार कार्ड बना हुआ है, ठीक है, तो जैसे वो गुमशुदा हो गए तो क्या करेंगे, ये जो पोर्टल है बाल स्वराज पोर्टल, वो उन बच्चों को मतलब जहां पर ही वो बच्चे मिलेंगे उन बच्चों को उठाएगा, उसके बाद में उसका बायोमेट्रिक टेस्ट कराएगा, यानी उंगली लगा देगा तो उस पर पूरा आ जाएगा आधार कार्ड बना हुआ कि ये कहाँ का रहने वाला, ये बच्चा कहाँ से गुमशुदा हुआ है, तो उनके घर तक उस बच्चे को पहुँचा दिया जाएगा। यही काम है बाल स्वराज पोर्टल का, ठीक है। तो याद रखिएगा एनसीपीसीआर ने चालू किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए एक लाख कोविड के टीके दान करने के लिए डोनेट अ वैक्सीन पहल किसके द्वारा शुरू की गई है? IIT Kanpur, IIM Indore, IIM Bengaluru या फिर आईआईटी खड़गपुर। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर सी यानी कि आईआईएम बेंगलुरु के द्वारा एक लाख कोविड के टीके दान करने के लिए यहाँ पर डोनेट अ वैक्सीन पहल का शुरुआत की गई है। आइए देखते हैं पूरी जानकारी। आईआईएम बेंगलुरु के पूर्व छात्रों ने समाज के वंचित वर्गों के लोगों के टीकाकरण के लिए एक लाख टीके दान करने के लिए डोनेट अ वैक्सीन फंड जुटाने के लिए यहां पर पहल चालू की है। केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण और आईआईएम बेंगलुरु के बोर्ड ऑफ गवर्नर के अध्यक्ष डॉक्टर देवी शेट्टी ने संयुक्त रूप से 29 मई 2021 को इस पहल की शुरुआत की है। ठीक है, बेंगलुरु को सिलिकॉन सिटी के नाम से जाना जाता है, तो यहाँ पर स्टैटिक का प्रश्न बन जाएगा बेंगलुरु से, तो याद रखिएगा बेंगलुरु को सिलिकॉन सिटी के नाम से भी जाना जाता है और ये पहल आईआईएम बेंगलुरु के द्वारा चालू की गई है एक लाख टीके यहाँ पर डोनेट करने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए भारत की सबसे बड़ी लेटे हुए बुद्ध की प्रतिमा कहाँ स्थापित की जाएगी? बहुत महत्वपूर्ण ये प्रश्न है, याद रखिएगा। उज्जैन मध्य प्रदेश, बोधगया बिहार, नागपुर महाराष्ट्र या फिर रायपुर छत्तीसगढ़। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि बोधगया बिहार में भारत की सबसे बड़ी लेटे हुए बुद्ध की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं इस प्रश्न के बारे में। देखिए बोधगया में बौद्ध इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन मंदिर में लेटे हुए बुद्ध की भारत की सबसे बड़ी प्रतिमा स्थापित की जा रही है। कौन सा मंदिर है? तो मंदिर का नाम याद रखिएगा बौद्ध इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन मंदिर, ठीक है, क्योंकि मंदिर भी आपसे पूछा जा सकता है। 26 मई 2021 को प्रतिमा स्थापित की जानी थी, लेकिन समारोह को कोविड नाइन्टीन के प्रतिबंधों के कारण स्थगित कर दिया गया। ठीक है, 26 मई को स्थापित करना चाह रहे थे, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से इसको आगे बढ़ा दिया गया। कोलकाता में 22 कारीगरों की एक टीम के द्वारा तीन महीने में विशाल 100 फुट की फाइबर ग्लास की मूर्ति का निर्माण किया गया है। तो ये मूर्ति बनी कहाँ पर है? तो कोलकाता में बाईस कारीगरों ने मिलकर के सौ फुट की ये मूर्ति बनाई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए स्वास्थ्य सेवाओं के लिए डिजिटल संस्करण को किसके द्वारा लॉन्च किया जा रहा है? नरेंद्र मोदी, डॉक्टर हर्षवर्धन, वेंकैया नायडू या फिर निर्मला सीतारमण। आइए देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा स्वास्थ्य सेवाओं के डिजिटल संस्करण को यहाँ पर लॉन्च किया जा रहा है। अब ये डिजिटल करने से क्या होगा, आइए देखते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण एनएचए के आईटी प्लेटफॉर्म पर प्रमुख स्वास्थ्य सेवाओं के लिए डिजिटल डिजिटल संस्करण को यहां पर लॉन्च किया है। योजनाएं अब नकदी रहित, कागज रहित और नागरिक केंद्रित होंगी, यानी कि अब यहां पर कागज की कोई जरूरत नहीं है, सारा काम मतलब ऑनलाइन होने वाला है। आपका पेमेंट भी ऑनलाइन होगा, आपका जो डॉक्यूमेंट यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा वो भी आपका ऑनलाइन ही होगा। यह पहल पूरी प्रक्रिया को कागज रहित बनाकर इस योजना के तहत पात्र लाभार्थियों को स्वास्थ्य सेवाएं निर्बाध वितरण करने में सक्षम होगी। ठीक है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री कौन है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन जो है वो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं, याद रखिएगा, क्योंकि अभी ये हाल ही में बहुत कारणों से चर्चा में बनी हुई, काफ़ी उन्होंने जो है पहल वगैरह काफ़ी लॉन्च की है, योजनाएं वगैरह लॉन्च की हैं, तो याद रखिएगा केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए तो यहाँ पर आपका today Current Affairs का सेशन समाप्त होता है। यहाँ से स्टार्ट हो रहा है 3 जून 2021 मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न। चलिए शुरुआत करते हैं, आइए देखते हैं पहला प्रश्न mp current affairs. हाल ही में चर्चा में आया गौरी सरोवर मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? मुरैना, भिंड, ग्वालियर या फिर रतलाम। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि ए नहीं, इसका सही आंसर बी हो जाएगा, भिंड में है। ठीक है, इसको सही कर दूंगा मैं, जब डालूंगा पीडीएफ वहां पर तो मैं सही कर दूंगा। इसका सही आंसर है बी, यानी कि भिंड में जो है गौरी सरोवर स्थित है। अब देखिए ये गौरी सरोवर चर्चा में क्यों बना हुआ है, आइए बताते हैं पूरी जानकारी। सही आंसर इसका भिंड है, याद रखिएगा। गौरी सरोवर मध्य प्रदेश के भिंड जिले में स्थित है। भिंड जिले में बनने वाले अंतर्राष्ट्रीय वाटर स्पोर्ट्स सेंटर में गौरी सरोवर के पानी का इस्तेमाल किया जाएगा। जैसा कि आपको पता है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा विभिन्न जिलों में वाटर स्पोर्ट्स सेंटर का आयोजन किया जा रहा है, तो भिंड में भी आयोजन किया जा रहा है। तो भिंड में पानी कहाँ से मिलेगा? तो इसी गौरी सरोवर से जो है यहाँ पर पानी पहुँचाया जाएगा वाटर स्पोर्ट्स सेंटर के लिए। अब महत्वपूर्ण स्टैटिक के प्रश्न बनेंगे। देखिए गौरी सरोवर का निर्माण बारहवीं सदी के आसपास भारत के सम्राट पृथ्वीराज चौहान ने करवाया था। भगवान शिव के प्रसिद्ध मंदिरों में से एक वनखंडेश्वर जो मंदिर है वो भी आपका यहीं पर स्थित है। तो दोनों स्टैटिक के प्रश्न आपको याद रखने हैं। ठीक है, बारहवीं सदी में पृथ्वीराज चौहान ने करवाया था, वनखंडेश्वर मंदिर भिंड में ही स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए हाल ही में जारी नेशनल क्वालिटी एश्योरेंस स्टैंडर्ड की सूची में किस जिले का सरकारी अस्पताल पहले स्थान पर रहा है? सीहोर, टीकमगढ़, निवाड़ी या फिर सतना। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर डी, यानी कि जो सतना का हॉस्पिटल है वो यहाँ पर नेशनल क्वालिटी एश्योरेंस स्टैंडर्ड की सूची में पहले स्थान पर रहा है। आइए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो सतना जिले का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल सरदार वल्लभ भाई पटेल शासकीय जिला चिकित्सालय नेशनल क्वालिटी इंश्योरेंस स्टैंडर्ड में पहले स्थान पर रहा है। ठीक है, इस बार 12 से 14 अप्रैल तक चले असेसमेंट के दौरान दिल्ली में बैठे दो एक्सटर्नल सेंसर ने जिला अस्पताल के 16 विभागों का वर्चुअल असेसमेंट किया। ठीक है, तो वर्चुअल यहाँ पर पूरी जांच वगैरह की गई है और उसके आधार पर जो आपका सतना जिले का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल है जिसका नाम है सरदार वल्लभ भाई पटेल शासकीय जिला चिकित्सालय, वो नेशनल क्वालिटी इंश्योरेंस स्टैंडर्ड में पहले स्थान पर रहा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए तो यहाँ से आपका static gk का छुपा रुस्तम क्लास स्टार्ट होती है। अति महत्वपूर्ण प्रश्न static gk के जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आगामी परीक्षाओं में जिनकी पूछे जाने की संभावना है। आइए देखते हैं पहला प्रश्न।
रविंद्रनाथ टैगोर की गीतांजलि पुस्तक को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। जब इसको यहाँ रेलवे में पूछा गया था तो बहुत लोग कंफ्यूज हो गए थे कि ये तो हम पहली बार सुन रहे हैं कि गीतांजलि का दूसरा नाम भी कुछ है। ठीक है, अभी तक क्या पूछा जाता था? अभी तक पूछा जाता था कि रविंद्रनाथ टैगोर की किस पुस्तक के लिए उन्हें नोबेल मिला था, तो लोग आंसर गीतांजलि लगा देते थे, लेकिन इस बार गीतांजलि का दूसरा नाम पूछ लिया गया था। ऑप्शन ए है नील दर्पण, ऑप्शन बी है गीत गीत अर्पण, ऑप्शन सी है देवांजलि, या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर इसका बी, यानी कि गीत अर्पण जो है वो गीतांजलि का दूसरा नाम है। कुछ जानकारी आपको देते हैं, देखिए तो रविन्द्रनाथ टैगोर की पुस्तक गीतांजलि का दूसरा नाम गीत अर्पण भी है। इस पुस्तक के लिए 1913 में इन्हें साहित्य का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था और वे नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले एशियाई थे, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल, 21 जून, 29 अगस्त या फिर 5 जून। चलिए आंसर देखते हैं और आपको पूरी जानकारी देते हैं इस प्रश्न के बारे में, कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। देखिए सही आंसर है बी, यानी कि 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। आइए कुछ जानकारी आपको देते हैं, थीम वगैरह यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं। तो इसकी शुरुआत 2015 में की गई थी। किसकी? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की। आपको पता ही होगा, मोदी जी ने जाकर के यूएन में कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस होना चाहिए। ठीक है, फिर यूएन ने बिल्कुल सहमति दे दी थी। मोदी की बहुत बात मानता था यूएन, ठीक है ना। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 की थीम क्या है? Yoga at a home and yoga with family. ये अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 की थीम थी। 2019 की थीम भी पूछी जा सकती है। तो जलवायु परिवर्तन जो है वो 2019 की थीम थी। ठीक है, तो 2019 और 2020 की दोनों की थीम आपको याद रखनी है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पर ये आपके static gk के महत्वपूर्ण प्रश्न समाप्त होते हैं। कल के प्रश्न की बात कर लेते हैं। तो कल हमने आपसे पूछा था कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किस हॉकी खिलाड़ी को मिला है, तो सही आंसर है रानी रामपाल। आइए देखते हैं किस किस ने सही आंसर दिया है। तो देखिए संध्या स्वामी ने बिल्कुल सही आंसर दिया, शैलेंद्र चौधरी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, उसके बाद राम बिहारी नामदेव ने बिल्कुल सही बताया है, साक्षी द्विवेदी ने बिल्कुल सही बताया, हरीश बाबू ने बिल्कुल सही बताया, रानी रामपाल, राधेश्याम शुक्ला ने बिल्कुल सही बताया है, पूजा दांगी ने बिल्कुल सही बताया है, देव शर्मा ने यहाँ पर बिल्कुल सही बताया है। उसे पूजा दांगी सर पीएससी का एग्जाम 20 जून को होगा कि नहीं? देखिए पीएससी के एग्जाम के बारे में कल हमने वीडियो बना दिया, आपने देख लिया। हम तभी वीडियो बनाते हैं, तभी कोई चीज़ आपको बताते हैं जब बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी मिल जाती है। ठीक है, तो कल जब हम आयोग वाली वीडियो बना रहे थे तब तक वेबसाइट पर कोई जानकारी नहीं आई थी, पर शाम को जैसे ही वेबसाइट अपडेट हुई MPPSC की, हम आपके लिए तुरंत वीडियो लेकर के आ गए और उसमें बताया गया कि 25 जुलाई को आपका एग्जाम होगा और ये कन्फर्म है। क्यों होगा वो पूरी जानकारी हमने कल वाली वीडियो में बताई, जाकर के देख लीजिएगा कि किस तरह वहाँ पर हमने पूरा एक एक शब्द का विश्लेषण किया है और वहाँ से निकल करके आता है कि आपका एग्जाम पच्चीस जुलाई को होना बिल्कुल तय है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। ठीक है, चलिए देखिए उसके बाद सचिन पारासर, रानी रामपाल बिल्कुल सही आंसर है, बहुत बहुत धन्यवाद। हरीश बाबू ने बिल्कुल सही दिया, शिल्पा बाखेड़े ने बिल्कुल सही जानकारी दी है, प्रमीला प्रजापति ने बताया बिल्कुल सही बात है, राधेश्याम शुक्ला ने बताया नाइस ट्रिक, उसके बाद राधेश्याम शुक्ला ने बताया जो है रानी रामपाल। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कमेंट करने के लिए, ऐसे ही कमेंट करते रहिए। कुछ लोग इसमें से बहुत शुरू से जुड़े हुए हैं, उन लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों के सपोर्ट से ही चैनल इतना ऊपर जा रहा है, इतना ग्रो कर रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे शैलेंद्र चौधरी जी हैं, संध्या स्वामी जी हैं, ठीक है, और देव शर्मा जी हैं, उसके बाद सचिन पाराशर जी हैं, प्रमीला प्रजापति जी हैं, शिल्पा वाखेड़े हैं। ये लोग मतलब शुरू से जुड़े हुए हैं चैनल के साथ में, तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए आगे देखते हैं, आज के प्रश्न की बात कर लेते हैं जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो देवनाम प्रियदर्शी के नाम से किस सम्राट को जाना जाता है, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि किस सम्राट को देवनाम प्रियदर्शी के नाम से जाना जाता है। बाकी रोज दोपहर में साढ़े बारह बजे हम आपके लिए जो है प्रैक्टिस सेट लेकर के आते हैं MPPSC वालों के लिए, ठीक है, डेली लगातार लेकर के आ रहे हैं। प्रमुख आयोग जो है MCQ है जो है हम कल लेकर के आए थे उसकी प्रैक्टिस सेट, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी प्रैक्टिस सेट हम ऑलरेडी लेकर के आ चुके हैं, ठीक है। तो रोज आपको साढ़े बारह बजे प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेगा MPPSC वालों के लिए। ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए। जल्दी मिलते हैं दोपहर में साढ़े साढ़े बारह बजे प्रैक्टिस सेट के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।